Welcome to Mamta's kitchen. Friends, आज हम बनाएंगे गाय या तो भैंस के कच्चे दूध में से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और हेल्दी स्वीट kharvas. गुजरात में इसे बड़ी या तो बरी कहते हैं। गाय या तो भैंस को बच्चा होने के बाद दूसरे दिन का जो दूध होता है उसे कच्चा दूध कहते हैं और उसमें से ये स्वीट बनती है। और ये दूध हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है और इसके अंदर काफ़ी सारे मात्रा में विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन्स और हमारी immunity को बढ़ाने वाले कंटेंट्स होते हैं और बॉडी के अंदर कोई भी प्रकार के इन्फेक्शन होते हैं उसके सामने लड़ने की शक्ति इसमें काफ़ी मात्रा में होती है। तो आज हम बनाएंगे इसी कच्चे दूध में से बनने वाली kharvas यानी कि बड़ी, जो एकदम इजी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। और इसके लिए यहाँ पर मैंने सवा लीटर यानी कि एक लीटर और 250 ml गाय का कच्चा दूध लिया है और साथ में मैंने पीसी हुई शक्कर ली है। आप नॉर्मल शुगर यानी कि चीनी का यूज़ कर सकते हैं। ये एक कप और साथ में वन फोर्थ कप यानी कि सवा कप मैंने यहाँ पर पीसी हुई शक्कर ली है और साथ में इलायची पाउडर लिया है। इसमें और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसी तीन इंग्रेडिएंट से ये बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले ये जो हमने दूध लिया है उसके अंदर हम पीसी हुई शक्कर को डाल देंगे। तो ये शक्कर हमने इसके अंदर डाल दी है और इसको हम एक बार चला लेंगे और इसके अंदर बाद में जो वन फोर्थ कप और शक्कर थी हमारी पीसी हुई वो भी डाल देंगे और इसे हमें ये शक्कर घुलने तक चलाना है। वैसे तो ये दूध मार्केट में नहीं मिलता, लेकिन आपको अगर ये चाहिए तो आप अपने दूध वाले को बोल सकते हैं कि जब भी उसको ये दूध मिले तो वो आपको लाकर ज़रूर देगा। और अगर ये कच्चा दूध आपको कहीं भी नहीं मिलता फिर भी आपको ये बनाना है तो आप नॉर्मल दूध में से भी ये kharvas यानी कि बड़ी बना सकते हैं। नॉर्मल दूध में से बड़ी यानी कि kharvas बनाने की रेसिपी की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। लिंक ओपन करके आप नॉर्मल दूध में से बनने वाली बड़ी यानी कि kharvas की रेसिपी देख सकते हैं। तो ये दूध के अंदर जो हमने शक्कर मिलाई थी वो एकदम अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो चुकी है और अब इसको हमें ढोकले की तरह स्टीम करना है। तो इसके लिए बड़ी कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। तीन से चार ग्लास इसके अंदर पानी डाल दिया है और एक स्टैंड रख दिया है और स्टैंड के ऊपर रख देंगे एक थाली। थाली को ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है और स्टैंड इतना लीजिए बड़ा कि थाली के अंदर पानी ना जाए। और अब इसके अंदर शक्कर वाला कच्चा दूध जो हमने तैयार किया था वो धीरे से इसके अंदर डाल देंगे। आपको जितनी थिकनेस चाहिए उस हिसाब से आप इसके अंदर दूध डाल सकते हैं और मैं अभी एक सेंटीमीटर के थिकनेस के हिसाब से दूध डाल रही हूँ। तो ये दूध मैंने डाल दिया है और ऊपर इलायची पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे। इसके अंदर इलायची का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। इलायची पाउडर भी अंदर डाल दिया है और एक बड़ा ढक्कन इसके ऊपर ढक देंगे और 10 से 12 मिनट तक इसे धीमी आंच पर ऐसे ही स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे। तो 10 से 12 मिनट हो चुकी है, तो चेक कर लेते हैं। धीरे से इसे खोलिए तो देख सकते हैं एकदम टेस्टी और परफेक्ट हमारा kharvas यानी कि बड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। एक बार चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं एकदम ये परफेक्ट है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो ये थाली को हमने बाहर निकाल लिया है। थोड़ा इसे हम ठंडा होने देते हैं, उसके बाद इसे हम कट कर लेंगे। मेरे पास जितना दूध था उसमें से एक ये बड़ी थाली और एक छोटी प्लेट बनी है, तो हम इसे कट कर लेते हैं। अब एकदम इजीली ये कट हो जाएगा। तो आप अपने मन चाहे साइज़ में इसे कट कर सकते हैं। देख सकते हैं एकदम इजीली ये कट होता है। एक साइड कट लगा दिया है और अब हम इसे दूसरी साइड भी कट लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको जब भी गाय या तो भैंस का कच्चा दूध मिलता है, आप ज़रूर ये मिठाई ट्राई करना। धीरे से इसे हम निकाल लेंगे, इजीली ये निकल जाएगी। एकदम सॉफ्ट और एकदम टेस्टी बनकर ये तैयार होगी। देख सकते हैं आप। इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इसे ऐसे फ्रेश भी खा सकते हैं बनाकर, और फ्रीज़ में रख दो तो आप इसे पाँच से छः दिन तक खा सकते हैं। फ्रिज में ठंडी होने के बाद भी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो फ्रेंड्स, तैयार है एकदम हेल्दी, टेस्टी और इजी गाय या तो भैंस के कच्चे दूध में से बनने वाली बड़ी यानी कि kharvas.